अब हमने फाइव बी एच के ले लिया है, लंबी गाड़ी ले ली है।
वो सब तो ठीक है, पर बिटकॉइन लिया क्या?
कॉइन डी को डाउनलोड करो, सौ रुपये का फ्री बिटकॉइन एंजॉय करो।
सोचो मत, डाउनलोड करो। कुछ लकी विनर्स जीत सकते हैं पूरा एक बिटकॉइन।
क्रिकेट को एक जेंटलमैन गेम कहा जाता है। बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट होंगे जो इस खेल से आपके प्यार को बढ़ाते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी मौके आए होंगे जब इस खेल की छवि दागदार हुई है। जी हाँ, कल कुछ ऐसा हुआ जिसने इस खेल की इमेज को एक बार फिर से दागदार किया। आप मेरे पीछे इमेज देख रहे हैं, ये कोई गुमनाम चेहरा नहीं है। क्रिकेट की दुनिया में एक बहुत बड़ा नाम है, Bangladesh Cricket के सबसे बड़े दिग्गजों में इनकी गिनती होती है Shakib Al Hasan. मगर इन्होंने कल कुछ ऐसा किया जो शायद क्रिकेट की छवि को दागदार कर देता है। जी हाँ, कल एक मुकाबला खेला जा रहा था जिसकी दूसरी पारी के दौरान शाकिब गेंदबाजी कर रहे थे और गेंदबाजी करते हुए उनके सामने थे बांग्लादेश के ही उनके साथी खिलाड़ी मुशफिकुर रहीम। उन्होंने गेंद की और गेंद मुशफिकुर के पैड पर लगी। उन्होंने अपील की लेकिन अंपायर ने उसे रिजेक्ट कर दिया। आपने ऐसा बहुत बार देखा होगा कि अंपायर ने एलबीडब्ल्यू की अपील को रिजेक्ट कर दिया, लेकिन शाकिब अपना आपा खो बैठे, अपना अपने गुस्से पर नियंत्रण नहीं रख सके और उन्होंने अंपायर के सामने जाकर विकेट पर लात मारी और उसके बाद डिस्कशन करने लगे, अंपायर से भिड़ गए, अंपायर से बहस करने लगे। अंपायर ने काफ़ी समझा बुझाकर उन्हें शांत किया, वो मैदान पर चले गए। लेकिन बारिश हुई, मैच के दौरान बारिश हुई और मैच थोड़ी देर के लिए रुका। उस दौरान शाकिब पीछे फील्डिंग कर रहे थे, वो दौड़ कर आए और उन्होंने विकेट को उखाड़ फेंका। तो एक ही मैच में दो बार इस तरह की घटना हुई और दोनों बार शाकिब ही जिम्मेदार थे। तो इस तरह आप देख सकते हैं कि जो क्रिकेट की जो खेल है, खेल भावना है, उसको नुकसान पहुंचा और उसके बाद जाकर उन्होंने माफ़ी भी मांगी। अगले दिन उन्होंने अपने ट्विटर के जरिए ट्वीट किया और अपने फैंस से सबसे माफ़ी मांगी, बांग्लादेश बोर्ड से। उन्होंने अच्छा खासा एक लंबा सा मैसेज भी लिखा। लेकिन चौंकाने वाली बात यह थी कि थोड़ी देर बाद ये ट्वीट जो था उनके ट्विटर हैंडल से गायब हो गया। जी हाँ, उन्होंने ये ट्वीट डिलीट कर दिया। तो शायद जो गलती उन्होंने की, हमें लगा, उनके फैंस को लगा कि उन्हें रियलाइज़ हुआ कि उन्होंने गलती की है, इसीलिए उन्होंने ट्वीट किया था, मगर उन्होंने उस ट्वीट को डिलीट कर दिया। तो अब इसका मतलब क्या है? क्या वो अपनी गलती नहीं मानते हैं?
क्या कहना चाहते हैं या क्या दिखाना चाहते हैं Shakib Al Hasan? ये पहला ऐसा वाकया नहीं है जो कल हुआ, ये पहला ऐसा वाकया नहीं है। उन पर पहले भी इस तरह के बहसबाजी या अभद्र व्यवहार करने के आरोप लगते रहे हैं। अंपायरों के साथ भिड़े हैं, खिलाड़ियों के साथ भिड़े हैं, ऐसा बहुत बार हो चुका है। आईसीसी ने उनको बैन भी, सस्पेंड भी किया था, बैन क्रिकेट से दूर रहे थे काफ़ी लंबे टाइम। तो अब देखना ही है कि बांग्लादेश बोर्ड जो है शाकिब की इस हरकत का क्या उनको क्या पनिशमेंट मिलता है, क्या कुछ एक्शन लिया जाता है या फिर शाकिब इस तरह की हरकत मैदान पर करते हुए दिखेंगे। इस खबर में फ़िलहाल इतना ही। स्पोर्ट्स की बाकी खबरों के लिए आप स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन की घंटी जरूर दबाएं।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।